नमस्कार दुफ्तों। नौले जब यूटूब चानल में आप सभी कैस्वाबे थे। चलिए चुरूबरते हमारा आज का नए टॉपिक। ब्रिक्स का तोलनात्मक आध्या है। जो में कॉमली प्योग में आने वाली इट्स है। एक लाल इट मिट्टी की इट और दूसरी फ्लाइश इट फ्लाइश ब्रिक। इन दोन का मतलब उनके गणों खनब अनुसार अनुसार अमन लोग सरा हम ले कमपेरिशन करेंगे। लाल या क्लेवरिक्स क्या है लाल इक ले प्ली विट्टी की बनाई जाती है। इननी जली तनी जलिवी मिट्टी जो रहते हैं क्लाजिक आपना इंडियन स्टेंडर सब्सक्राही आप देए मैंग साइट दूनिया के समयको जा फिर शाहिए मैं में गिए और में इो वाली प्रॉट hoc अभी इसमें हम लोग एक बट्टों का देख सकते हैं कि इसमें देख सकते हैं कि यह जो मिट्टी है यह पूरी तर से मानों जन्मित है मेंली भवन निर्मान सिवीर इंजिनियर इंकारिया और यह लैंड्सकेप डिजाइन वगरा है वहां उप्योग की जाती है इन इटों को मेंली उच्छता आपमान में जला कर मिट्टी से बनाया जाता है और गर्मी मिट्टी कणों को फुरुच करने के लिए जम्मिदार होते हैं जो इटों को अत्यम्त मजबुत से रामिक बॉन्ट बना देता है या फ्लाइश भी और फ्लाइश भी के एक निर्मान सामगरी है उसमें विशेश रूप से में दी चिनायवनी का या जिसमें क्लासिया फ्लाइश और पानी होता है यह 28 संपेडित और सब्सक्राइश में बापसनान में 24 घंटे के लिए ठीक हो जाता है और फिर एक एर इंटेटेंग एजन के साथ सक्त हो जाता है यह अंड्रेड फ्रीजिंग फ्रासाइश के लिए ज्यादा लास्ट रहता है यह एस पर आयस 1377 1993 अभी भारत के बिजली से यह जो में दी कोईला के उपर आधारीत है तो यह पावर स्टेशन से ज्यादा लगबग 40 मिलियन टन अफ्लाइश का उपन्न होता है जो अपन्न होता है जो अफ्लाइश में अब तर्मार पावर पंट से निकलने के वाला ज़या जया जाता है और में लिए जो इसमें जो राक अवनचत राक और दोमा उपसर्जिद करते हैं जिससे फ्लाइश का उप्दम होता है में कट्य वाल के समान में पर दोग किया जाता है जैसे कि हम जानते हैं कि दो लोगप्री इट है जो कलेबरी या पिर मट्टी की इट है और फ्लाइश इट है यह दोनों अपना लोगप्री है और इसके में कुछ गुणों के अधार पर हमने इदर तुलनात्मत अध्यान करने की कोशिश की है चलो हम देखेंगे कि दोनों में इससे बहतर कौन सा है कि इदर एक टेबल बना हुए इसमें गुण दूसरे कॉलम में लान इटे और तीसरे में फ्लाइश इटे तो उनके गुण के आधार पर हम दोनों के तुलना करेंगे सबसे पहले यह उप्योग किया गया सामान मालब कौन कुसी सामगरी वह इट बना आर टुक्तِ तब जाला इटों में में मिक्टीं रहता हैं तरपर लाल राइस है घंट का रंगुन के फीजिव का सिमें बनाए जाती में जाती है संदर फोरसिटी इसके बाद है गाना तबडेंसिटी लानिटों की देंसिटी 1700 से 1750 kg पर एम्किवाइब और इसमें कॉंपरिस के लब दावावग सकती है क्यों की수가 पूम स्क्राइव कि शाई मॉतितों का घ्र्दाइव का 5 सब तरीजी पर सेम स्टाहिम स्क्राइव को जब कि अटें वॉ। के नपगे से सौजी पर सिमी स्क्राइवक। सब्सक्राइब करें तोड़ा सब्सक्राइब हो सकता है इसमें साइज जारा तर समान होने का चैंस सब्सक्राइब के लो साइज करने ट्रांजिट के सप मतल उनित प्रियावरण कि या और नहीं यह जव्लैइब के दो न необход तर्फ इसका तिकनिस बने ईलग हो जब कि कि दो सेंभी होती है रिखन्मि में लाले लटों का स्कॉलिड कारी पाठ रुपए नार रुपए का जब फार के उप्सक्राओ we कि अभी तुल्ना से कोई भी इस परश्टों से बता सकता है कि निर्वान के लिए फ्लाइश इटों की इटों में मिट्टी की इटों के तुल्ना से अधिक फाइदे है अभी हम फ्लाइश इटों के कुछ फाइदे है जो मिट्टी की इटों के तुल्ना में उसको देखी कि दूसरा पाइदा है फ्लाइश की इटे एक क्यों अर्गमेटर में निर्माण के लिए क्यावल 55 kg सीमेंट लगता है जो कि लाल इटर के तुर्णा में कम है कि फ्लाइश हीटों का उपयोग के लिए हम सीमें कपर को पचास टका तक कम कर सकते हैं क्योंकि इन इटों में दिवारों को दोनों तरफ से प्लास्टर की अवश्यक्ता नहीं होती है कि विट्टी के तोना में यहाँ ज्यादा स्टेंट होता है और कम एकसरप्शन होता है और अलके वजन वाले होते हैं कि यह मेली जहां हाई लोड बंदब उच्चबार और इमारते हैं वहां विट्टीकेटों की बज़े से बहार बढ़ता है तो यह फ्लाइश रीटे हम निर्मान करने के बाद विड़ें जो इमारत है उसका वजन दबाव या तना कम करने के लिए हम कोशिश कर सकते हैं दब यह फ्लाइश रीटे पानी बहुती कम अशुशित करती हैं और यह लालेटर के तो नम है बहुती सस्ता है और फ्लाइश रीटे में परिष्ट परदाश रीच्टे बनते हैं जो में ली इसे अ धर्मल बावर प्लाइंट ए इंडिस्ट्री कोईले के देंसे आती हैं जबकि में लाएश रीच्टे इनती है और मिट्टी के आती से बंती है और मिट्टी कि ए रोमियां में पूर्चर को ये फ्लाइश रीचों को अधिक बहतर बनाया जासका है तो दो यह अपना नात्म का देली लाल मिटिक गेटे और फ्लाईश गेटे है वह लाल मिटिके गेटे उसे ज्हादा बैतर है यह ता हमारा आज को टोपी आपको वी वीडियो कैसा लगा ज़्रूर बताएं आप ज़रूर बीडियो देखने पाद लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद